सार्यानु प्यार भरी सश्रेकाल ओम शांती एक वर फे स्वागत कर दी हां साड़े आज दी प्रोग्राम खुशियां खेड़े साड़े वेड़े दोस्तो एक चीज जो साड़े समाच बहुत जादा वर्दी जा रही है ओ है आउपवित्तरता पहले ही हो तंदी अपवित्तरता होवे, मंदी होवे या फिर तंदी होवे आज असी गल करांगे इसे अपवित्तरता बारे ते क्यूं साड़ी जिंदगी पवित्तरता जरूरी है और इदे की की फाइदे है साधे नाल ने आज साहिल खाइसा साहिल खाइसा थारा बहुत-बहुत सागत है साधे प्रोग्राम ओम शांती ओम शांती चिदा आपा गल्व किती सी पिछली कडीच की पवितरता जो है मन दी पवितरता एकनी जादा important हों दी है साधी आम life चवी एदा बहुत-जादा महत्व मन्या गया है और सब तो जादा जो महत्व एदा मन्या गया है ओ है साधे शास्तराँ ती मैं पुछना चानियां की जो साधे शास्तर ने और जो भी उपन्यास लिखे गए ने इदे उपर ऑदिच पवित्तर तालों कित्थों तक मानेता देती गई है तो जी जी इसी गीटा दा उधारन लई है गीटा विच कहन दे है के काम महाशेत्रू जादा शेत्रू हैけて जी जी देवतावा ने काम वेकार थे विजय पाके दुनिया थे विजय पाली ते एन विच एंज भी महावागे देते है के मन जीते-जगर जीते वीजिकली मतलब है थी कि जो इनसां काम विकार दे जघक है वो एंपने मन दे जघक है and साढ़े मन देनाल, साढ़े संकल्पा देलिनी असी स्रिष्टीनों रच देया जे हो जासी संकल्ब कर दे हैं, तो हो जा जीवन बनी जाना है बहुत जादा सिगनिफिकन्स हर शास्त्र विच दित्ती गई है पामे तुसी गुरुग्रान साब लेलो, गीता लेलो, उपनिश्र लेलो, बेद शास्त्र लेलो सो बहुत ही कैदिएंगे इंपोर्टन्स दित्ती गई है मिलब शास्त्र वे हसापनाल भी तुसी कहनते हो कि पवित्तरता जो है पहले तन्दी होवे या मन्दी उन्हों फॉलो करना चाहिदा है एदे उपर एक बहुत ही वड़ा सवाल खड़ा हुंदा है और अंदा है सदे व्यांशादियादा जो कि बहुत ही आम है एक प्रथा बन चुकी है जो कि युग जुग पुरानी चल दिया रही है एक प्रथा इतादे दिम मताबग, कैन्दे मताबग तो और शास्तरा दिम मताबग एक फिर्टा साननों व्याँ भी नी कराना चाहिएदा एक्चुरी व्याद ही जडी रसम है शुरुवात तो होई है जैसी सत्योग तो लई है देवी देवतावानों भी लई है उत्थों भी व्याद ही रसम चल दिया है एक हस्बंड वाइफ रिलेशन एक बहुत पवित्र एंड अच्छा मन्या गया है जन्नों एक ग्रहस जीवन नों बहुत एक सुन्दर नों मन्या गया है क्योंकि एक कमपैनियनशिप भी है और एक जिंदगी दा हिस्सा भी बन गया है कि उन्दी इंपोर्टेंस भी बहुत जादा अगर कोई व्यार नहीं करा रहे है ते अज साथे समाच उनों बहुत एजली एकसेप्ट नहीं करते अज कल ते फिर भी थोड़ा एकसेप्ट कर लेंदे है बट जद शुरू तो जैसी देखिये ता ते हमेशा सब्दा व्या हुंदा ही हुंदा सेगा आज इसा गो लोग देख दे कि डिस्टर्ब्ड मैरेज इसा गी है ते अज कल नहीं भी करांदे कदे कदे या फिर चलो कोई सन्यास लोग ले लेंदे है बट मैं कहन दी कुछ कर रहे है कि ज़न ज़े शुरू तो जैसी देवी देवता दा लाइफ लाइए एक बहुत एक सोनी लाइफ बिकोज लाइफ हैंगी साटी के एक्सपिरिंस करन वस्ते हैं हर तरह दी चीज अच्छे एक्सपिरिंस लें वस्ते व्याकरांज कोई माड़ी गाल नहीं है व्याकराना चाहिए है जिस तरह इच्छा होए उस तरह व्याकरा सकरा है मिलो तदे मुलताविक तुसी व्या ते थपा लगाता है कि व्याकराना चाहिए है मगर पवित्रता जीवन दा एक होर एक अपना नशा है जो कि एक होर अपना एक जीवन है सो व्या कराना एक गल है और पवित्रता दूजी कल है तरही दा मतलब तुसी एदिते सैमती कर दे हो कि हाँ व्या कराना चाहिदा है बिल्कुल व्या कराना चाहिदा है मगर फिर भी जे कुई अपना जीवन को बहुत वड़े कार्यानों दे रहे है समाद सेवावल, अध्यात पिकतावल, यह को बहुत ही योगी जीवन जीना चान्दा है ति उन्नों हुन ऐ चीजां में निरस्ता लग दी है उन आवी करा है उदे वस्ते भी ठीक है मिलोगे, it's a matter of choice कराना भी ठीक है, ना कराना भी ठीक है, दोनों तरफ तो ठीक है यह थे जो आपा गाल कर रहे हैं हुन व्यां तो बात दी तो व्यां तो बात दे जो सवाल नहीं, वह बहुत सारे खड़े हुन दे है according to you, जो तसी दस रहे हो एदे जो विचार था रहा था, आपा पवित्तर कर दे हां जिदन तसी गाल कीती, लेकिन तन दी पवित्तर था नो मैं चानिया तसी होर अच्छे तरीके ना एक्स्प्लेइन करो कि व्यां तो बात फिर किद्धा, अगर किसी ने व्यां करा लिया है एक बहुत वड़ी काल हो जानादी है और थोड़ा मुश्किल भी है काम पर पहला क्यों रहना है एदे तसी सनु माइने दसो पवित्तर क्यों रहना है एक नाचुरल प्रोसेस हो जाना है बिकॉस की होना है कि हर इंसान हर चीज कुछ स्टेज़ विचो निकल दी है वो स्टेज़ है कि है सतो प्रधान सतो रजो तमो एक बड़ी एक common knowledge है कि है एंड विचो चीज जाके तमो बन जानती है बिल्कुल तमो प्रधान मतलब कि हर आत्मा शरीर कोई भी चीज कोई भी फिजिकल स्थूल चीज दलो तो उसी परमें एक mobile ललो computer ललो वो एक पहले एक perfect stage विच होंदा है हौली हौली ओ चीज खराब होंदी है सो जद असी आत्मा वा उप्रो आयां सी किया जिन असी पिछली कडीच भी हो कानी सुनी सी सो असी प्रदान सी किया हौली हौली असी सतो दी stage विच आये फिर रजो दी stage विच आये रजो विच जिन जाविकार आने साथे विच शुरू हो गए ते फिर असी बिलकुली तमो डाउन फॉल बल चले गए तमो मतलब कि तोडा भोजन विया पवित्र हो गया तोडा रेंसें विया पवित्र हो गया तोड़ा हर तरह तोड़ी गलना तोड़े विच आर हर चीज तमो प्रदानता वाल चले गए ऐसे तरह स्रिष्टी भी पूरी सतर प्रदान, बिलकुल पावन सुखधाई तो, बिल्कुल तमो, दुखधाई वल चले गई, ते हुन तुसी देख दो, जिन्ज मौसम भी है, कदे बहुत गर्मी है, कदे बहुत सर्दी है, उसे पुचाल आ रहे है, कि ते फ्लाट्स आ रहे है, एह हुन तमो प्रदान वल है, एह ही अपने जीवन विच देखना है, कि हुन आशी केड़े स्टेज ते हैं, जादतर मन्य जानना है, हुन ने सारी दुनिया हुन तमो प्रधान स्टेज ते हैं, अच्छा, हुन अच्छा जीवन नो किंज सतो वल लेके जाना है, एह अधा मेन मकसद होना चाहिए है, कि पूरा जीवन ही फिर बदलना पएगा ध्रम्चहरे लक्षे नहीं है, पुरे जीवन पुवित्रा बनाना, खुश्छाल बनाना, एक्चुरी अधा, रियल साड़ा टार्गेट है अधे बिना पवित्रता नो एक्चेप्ट केते, असी उस चीजनो नहीं पासक देया था मतलब पूरी तरह न अलगर असी सतो प्रधान बनना चानने है असी उधी शुर्वाट जो है पवित्रता तो करनी है बिल्कुल, पवित्रता तो करनी हैं, मगर एक प्रोसेस हैं, मैं तो नू दसना, एक पाइदा एक्जैंपल मैं तो नू देना, उते नॉर्मल विकारी ख्याल जिन सिगे, नॉर्मल जीवन जिन्दा सी, जिन आज का लोग जिन दे है, जिन लेट उठना, किते अटैच्मेंट हो जाना, नॉर्मल दोस्ता नालकुमना, क्योंकि तुसी मैरेड लाइफ ता पुछ रहे हो, तो मैरेड भी सिगा, ते उन्हों मगर ऐसारा नॉर्मल दुनिया वे जीन दे हुए, उन्हों भी सिगा के नहीं अध्यात में ता कुछ है, सो ओधेवाल भी थोड़ा-थोड़ा इंट्रेस सेगा, पढ़दा सेगा, सो उन्हें जिन जिये पढ़ाई शुरू किती, उन्हें देखिया कि चलो मैं अच्छी पढ़ाई पढ़ा, जो जिदे विच्वी मेनू अच्छी अध्यात मिक्ता मिले, जिदे विच मेरा जीवन स उन्हें अच्छी गुरुआ मिलना शुरू किता अच्छी सनयासियां को भी उगया हर जंगा इंट्रेस घाकराना शुरू वे वे पिछे की है। एया अपना ग्यान कितों लह रहे है। उनने देखे हैं अपना जीवन भी थोड़ा बदलना शुरू करता। वेजिटरियन भी बान गया सेगा। उनने अननेसेसरी अक्टिविटीज राती कुमना फिरना भी थोड़ा चड़ता। वेजिम रूमनेटरीन खनागा। वेजिवन भी रहता। कि आधे दोराण उनने देखे हैं कि वेजिए व便 अपना ग्यान किते हो लाह रहे हैं उन्नों पता लग focus और गृत्या्यां उन्न भी अपना ग्यान पार्मात्मा को लाह में मैं डाइरेक्टी अपना ग्यान क्यों ना परमात्मा को लवाँ क्योंकि किसे इंसान विच फसनाते नहीं है न अबजेक्टिव होगी तो थोड़ा थोड़ा दिविच ग्यान थोड़ा योग थोड़ी धारना वाजिंच बन गया सेवा उनने शुरू करती तो एक पूरा एक साथी लाइफ जया तो बनना शुरू करता है जातो उनने बदलने शुरू हो गए जद बदलने शुरू हो गए तो नहीं तो यहां कि क्या कि मैंनू रियल परमात्मा दे प्राप्ती केंज हो सकक दी है तो ता तो उन्हों दस्यागे कि दिये तुसी पूरी प्राप्ती करना जान देओ, तो उन्हों एक पवित्र जीवन जीना पाएगा, क्योंकि परमात्मा एक बहुत प्योर सोल है, उस प्योर सोल न्हों अनुभव करन वास्ते एक प्योर आत्मा ही होदा अनुभव कर सकती है, एक नॉर्मल आत्मा उन्हों एक्स्पिरियन्स नहीं कर पाएगी. उन्हें किया ठीक है। क्युँकि हुन्हों अल्डी थोड़ा चेंज हो रहा सी। उन्हे चीज नो एक्सेप्ट कर लिया। बिल्कुल वे जिना शुरू किता बिल्कुल समाज विच वी उने बिल्कुल अगे जाएगी फिर अगे जाके अच्छी नॉर्मल अक्टिविटीज चंगे लोकांदा संग अपने बिजनस विच्वियों ने देख्या कि बिल्कुल नॉर्मल मत्दब गुसा वी उन्हों नहीं आना क्योंकि वो ग्यांदी पढ़ाई का रहा सी रोग चिंतन का रहा सिगा सो एक करदे करदे उदा पूरा जीवन बदल गया पवित्रा दे संकलप आने बंद हो गया उन्हें लक्षे नहीं रख्याजी के मैं भ्रहमचरय ही लाना है उदा नॉर्मली नैच्रली उदा जीवन भ्रहमचरय पवित्रता वाल चाल पया एंड सालों साल फिल एन चलना पवित्रता वी हो गई उदा कर वी खुशाल हो गया उदे समाज विछ विछ वी ओने रिलेशन भी बेटर हो गए जो बिजनस करदा सी ओवी बेटर हो गया क्यूंकि लाइफ सिंपल हो गई पहले जिंज पॉड़े खर्चे करदा सी ओओ खर्चे भी हो दे कट गए नॉर्म तोड़ेगा, कितना किते पामे, योग नाल, ग्यान नाल, अच्छे संग नाल, ते फिर वो एद दर्वाल तुर पहेगा, तो सारा एक जीवन, खुशाली अलाना शुरू हो जाएगा. मितलब जो एंड मकसद है होए है कि असी सतो प्रद्वान बनना है और वो दे लिए सब तो पहला जो शुरुवात करनी है, वो आपने आपनो अध्यात्मिक नाल जोड के ही करनी पहेगी. अध्यात्पिक नाल, होजे लोका नाल, होजे संग नाल, योग विच कुछ अनुभव करन नाल, ज़र योग दा अनुभव होएगा उन्हों, उन्हों बाहर दी चीजां फिर फिक्की लगनिया शुरू हो जानगी है, सारे आने नहीं करना, बिकोज ए नियम है, हर इंसान अ इसी पवित्तरता दी, बहुत ही अच्छे तरीके नाल, साहिल भाई साब ने सानुभव करना, कि किना जरूरी है साड़े विचारा नो भी पवित्तर करना, किते ना किते ओ जो प्लानिंग असी करते रहने हा, ओ प्लानिंग जो है, उन्हों हटा के अपने जीवन नो करना पहेगा, अपने विचारा पवित्तरता ले आनी पहेगी, सिंप्लिसिटी नो अपनाना पहेगा, और विचारा दे नाल नाल, सानु, साड़े तन दी पवित्तरता दा भी त्यान रखना है, और जदो मन और तन दो भी पवित्तरता हों दिया है, ते साड़ा पूरा जो कॉंसेंट्रेशन है उस सतो प्रधान दी तरफ चला जानदा है और जदो सधी आत्मा सतो प्रधान बन जानदी है ते असी आटोमेटिक परमात्मा दे कोल चले जाने हां अगर एदा छोटा जा अंश भी असी अपना लिया ते असी बहुत अग्य जा सकते हां और अपने जीवन नो खुश हाल बना सकते हां फिर मिलांगे अगली कड़ी तब तक थाड़ी सारे अंदा बहुत बहुत तरन्यवार ओम शान्ती